Hello friends, I am Arif. आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप एचडीएफसी बैंक में अपना सेविंग अकाउंट कैसे खोल सकते हैं। आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से एचडीएफसी में अपना अकाउंट खोल सकते हैं। जैसे ही आप अपना अकाउंट ओपन कर लेते हैं तो उसके एक हफ्ते बाद आपको एक welcome kit मिलेगी। इस welcome kit में आपकी पासबुक होगी, डेबिट कार्ड होगा और चेक बुक होगी। जो आपका डेबिट कार्ड है वो मास्टर कार्ड का होगा। तो बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आप आसानी से एचडीएफसी बैंक में अपना अकाउंट खोल सकते हैं। अब बात करते हैं कि एचडीएफसी में अपना अकाउंट क्यों खुलवाना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, एचडीएफसी इंडिया का सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक है और इसकी सर्विस बहुत फास्ट है। जो गवर्नमेंट बैंक है उनकी सर्विस इतनी फास्ट नहीं है। और एचडीएफसी बैंक के डेबिट कार्ड पर काफ़ी कैशबैक मिलता रहता है। यदि आप ऑनलाइन शॉपिंग करना पसंद करते हैं तो आपके लिए एचडीएफसी बैंक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। तो चलिए देर किस बात की, बिना देरी करें सीख लेते हैं कि एचडीएफसी बैंक में अपना अकाउंट कैसे ओपन करें। एचडीएफसी बैंक में अपना अकाउंट ओपन करने के लिए आपको एचडीएफसी बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट के इस पेज पर आ जाना है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो की, वहां से आप इस पेज पर जा सकते हैं। अब इसके बाद आपको अकाउंट ओपन करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक करना है। अब इसके बाद जैसे ही आप क्लिक here पर क्लिक कर देते हैं तो आपको यहाँ पर सबसे ऊपर अपना एक मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा। Then इसके बाद आपको यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर भी डालना पड़ेगा। Then इसके बाद यहाँ पर एक कोड दिया गया होगा, जैसा ये कोड लिखा है वैसा ही आपको यहाँ पर इसे एंटर करना है। जो स्मॉल में है वो स्मॉल में लिखना है और जो कैपिटल में है वो कैपिटल में लिखना है। Then इसके बाद आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, इस पर आपको क्लिक करना है। सभी डिटेल फिल करने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर एंटर करना है। Then इसके बाद आपको वेरीफाई एंड प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। Then इसके बाद आपको अपना एक केवाईसी डॉक्यूमेंट्स भी सिलेक्ट करना है। नीचे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट दी गई है, यहाँ से आप आधार कार्ड सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने मैंने यहाँ पर आधार कार्ड सिलेक्ट कर रखा है। Then इसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक एग्रीमेंट आ जाएगा। इसमें अकाउंट की टर्म एंड कंडीशन के बारे में बताया गया है। आप इसे पढ़ना चाहें तो आप इसे पढ़ सकते हैं। इसमें केवाईसी के बारे में सब कुछ बताया गया है। तो चलिए मैं एग्री पर क्लिक कर देता हूँ। Then इसके बाद आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर डालना है और then इसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। अब इसके बाद आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे, एक आएगा आधार ओटीपी ऑथेंटिकेशन और सेकंड है स्कैन आधार क्यूआर कोड। तो इन दोनों में से आपको एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यदि आप फर्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो इसमें आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, वो डालकर आपको वेरीफाई करना है। वरना आप नीचे वाले ऑप्शन की मदद से आपके आधार कार्ड पर जो क्यूआर कोड होता है उसे आप स्कैन कर कर आप वेरीफाई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन को यूज़ करना चाहूँगा, आधार ओटीपी ऑथेंटिकेशन। इसके लिए आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होना ज़रूरी है।
तो मैंने इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया है। Then आपको प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पर क्लिक करना है। Then इसके बाद आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है। सिक्स डिजिट में ओटीपी होगा। Then इसके बाद आपको यहाँ पर राइट क्लिक करना है, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। Then इसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। Then आपके सामने नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा। तो यहाँ पर काफ़ी सारे अकाउंट्स दिए गए हैं, तो यहाँ पर आपको रेगुलर सेविंग अकाउंट को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर काफ़ी सारे अकाउंट टाइप दिए गए हैं, सभी अकाउंट की एक टर्म एंड कंडीशन है। तो मैं आपको रेगुलर सेविंग अकाउंट की टर्म एंड कंडीशन जो है वो बता देता हूँ। इसमें आपको मंथली मैक्सिमम दस हज़ार रुपये मेंटेन कर कर रखने हैं। ये आपके एरिया पर डिपेंड करता है, मिनिमम पच्चीस सौ रुपये हैं। तो मैंने रेगुलर सेविंग अकाउंट सेलेक्ट कर लिया है। Then इसके बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करना है। स्टेट और सिटी सेलेक्ट करने के बाद अब आपको यहाँ से ब्रांच नेम सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्रांच नेम आ रहा है बुलंदशहर उत्तर प्रदेश, तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। Then इसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। Then इसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मंथली बैलेंस के बारे में बताया गया है, जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। यहाँ पर देखिए एवरेज मंथली बैलेंस जो है वो दस हज़ार रुपये है, ये आपको मेंटेन कर कर रखना है। ये मिनिमम पच्चीस सौ रुपये तक हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम जो है वो दस हज़ार है। ये सबसे बड़ा बैंक है और इसकी सर्विस काफ़ी ज़्यादा है। ये एक रेगुलर सेविंग अकाउंट है, इसलिए आपको कुछ बैलेंस अपने बैंक अकाउंट में रखना पड़ेगा। तो आप यहाँ से अपना अकाउंट टाइप भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन हर बैंक में आपको मंथली बैलेंस आपको मेंटेन कर कर रखना पड़ेगा। अमाउंट अलग-अलग हो सकती है, किसी में पच्चीस हज़ार भी है, किसी में पंद्रह हज़ार भी है। सबसे कम मुझे maintain amount regular saving account में ही लगी, तो इसलिए मैं इसमें अपना अकाउंट खोल रहा हूँ। Then इसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। Then इसके बाद आपको अपना एक फ़ोटो अपलोड करना है और यहाँ पर आपका नेम होगा और इसके बाद आपके पास जो भी ईमेल आईडी है वो आपको डाल देनी है। Then इसके बाद आपको मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है। आपकी शादी हो गई है तो आपको मैरिड सेलेक्ट करना है, यदि शादी नहीं हुई है तो आपको अनमेरिड सेलेक्ट करना है। और इसके बाद आपको अपने फादर का नेम एंटर करना है और मदर नेम एंटर करना है। और then इसके बाद यहाँ पर आपका एक पैन कार्ड नंबर होगा। सभी डिटेल फिल करने के बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कुछ, तो यहाँ पर लिखा है अप्लाई ईमेल स्टेटमेंट। तो यहाँ पर ऑलरेडी यस सिलेक्ट है। यदि आप यहाँ पर नो सिलेक्ट कर देते हैं तो आप अपने बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अब इसके बाद सेकंड ऑप्शन है yes I wish to declare the nominee.
अब इसके बाद यदि आप अपने बैंक अकाउंट में कोई नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ से यस ही सिलेक्ट रहने देना है। यदि आप नॉमिनी ऐड नहीं करना चाहते तो आपको यहाँ से नो सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं आपसे कहना चाहूँगा आप नॉमिनी ज़रूर ऐड करना, जिसे भी आप नॉमिनी ऐड करते हैं तो जो आपके बैंक अकाउंट में जितना भी पैसा है वो नॉमिनी को मिल जाता है। इसके बाद थर्ड ऑप्शन है, ये आपसे पूछ रहा है register my account for third party transfer in net banking mobile banking. तो इसे आपको यस ही रहने देना है। यदि आप मोबाइल बैंकिंग या नेट बैंकिंग यूज़ करेंगे तो उसमें आपको अपने डेबिट कार्ड की डिटेल डालनी पड़ेगी थर्ड पार्टी ट्रांसफ़र के लिए। Then इसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना ऑक्यूपेशन टाइप सेलेक्ट करना है। ऑक्यूपेशन टाइप में आप जो भी हैं वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। Then इसके बाद आपको यहाँ पर सोर्स ऑफ फंड भी सिलेक्ट करना है कि आपके पास जो पैसा है वो कहाँ से आता है। तो यहाँ पर एग्रीकल्चर का ऑप्शन है, यदि खेती से आता है तो आपको इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। Then इसके बाद आप यदि बिजनेस करते हैं तो आपको इसे सेलेक्ट करना है। यदि आप कहीं इन्वेस्ट कर कर आपके पास पैसा आता है तो आपको इसे सेलेक्ट करना है। और यदि आपको सैलरी मिलती है तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, वरना आप यहाँ पर अदर पर सेलेक्ट कर सकते हैं। Then इसके बाद आपको अपनी साल की टोटल इनकम डालनी है कितनी होती है। Then इसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। Then इसके बाद आपको यहाँ पर अपना एड्रेस प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर सबसे ऊपर दिया गया है रेसिडेंट टाइप। तो आपका रेसिडेंट टाइप क्या है, आप यदि किराए पर रहते हैं तो आप यहाँ पर रेंटेड सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपका खुद का मकान है तो आप यहाँ पर ओन सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपको किसी कंपनी ने मकान दिया है रहने के लिए तो आप यहाँ पर कंपनी प्रोवाइड सेलेक्ट कर सकते हैं, वरना आप यहाँ पर फैमिली सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ एड्रेस आपका ऑलरेडी पहले से ही फिल होगा। अब इसके बाद यहाँ पर आपको रोड नंबर या नेम यहाँ पर डाल देना है, जो भी है आप यहाँ पर डाल सकते हैं। इसके बाद आपको लैंडमार्क डालना है। लैंडमार्क का मतलब ये है कि यदि आपके आसपास कोई प्रसिद्ध जगह है उसे आपको यहाँ पर डालनी है। Then इसके बाद आपको स्टेट डालनी पड़ेगी। Then इसके बाद यहाँ पर आपको सिटी डालनी है। अब इसके बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, mailing address and permanent address. तो आपने ऊपर जो एड्रेस दिया है वो आपका मेलिंग एड्रेस भी है और परमानेंट एड्रेस भी है, तो आपको इन दोनों ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इससे आपको एड्रेस बस एक ही बार डालना पड़ेगा, वरना आपको मेलिंग एड्रेस भी देना पड़ेगा और फिर परमानेंट एड्रेस भी देना पड़ेगा। तो मेरा एक ही एड्रेस है तो मैं इन दोनों ऑप्शन को यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। Then इसके बाद आपको नॉमिनी डिटेल भी देनी होगी, जैसे कि आपको यहाँ पर नॉमिनी का नेम डालना है और आपकी रिलेशनशिप क्या है नॉमिनी से वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करनी है और उसकी आपको डेट ऑफ बर्थ भी डालनी पड़ेगी। Then इसके बाद आपको नॉमिनी का एड्रेस भी देना पड़ेगा। यदि नॉमिनी का एड्रेस और आपका एड्रेस एक ही है तो आपको तो आपको इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे ही आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो नीचे ऑटोमेटिक एड्रेस फिल हो जाएगा, आपको एड्रेस फिल करने की ज़रूरत नहीं है। तो सिंपली आपको यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करना है। अब इसके बाद में आपके सामने एक लास्ट स्टेप आएगा, इसके बाद कोई भी स्टेप नहीं है। इसके बाद बस आपको वीडियो केवाईसी करनी है। तो यहाँ पर आपको क्या क्या फिल करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले स्टेट ऑफ बर्थ यानी कि जिस राज्य में आपका जन्म हुआ है वो डालना है, और इसके बाद सिटी ऑफ बर्थ यानी कि जिस शहर में आपका जन्म हुआ है वो आपको यहाँ पर डालना है। Then आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आप प्रीव्यू पर क्लिक कर कर अपने पूरे फॉर्म को देख सकते हैं, आपने क्या क्या डिटेल भरी है। यदि आपको कोई डिटेल गलत दिखती है तो आप उसे एडिट कर सकते हैं। सबमिट करने से पहले आपको सही से चेक कर लेना है। और इसके बाद यहाँ पर टैक्स एड्रेस स्टेटस भी है, यदि आप टैक्स पे करते हैं तो, तो यहाँ पर आपको अपने अनुसार इन दोनों ऑप्शन में से एक को सिलेक्ट कर लेना है। Then इसके बाद लास्ट वाला ऑप्शन है, यदि आपको किसी बैंक रिप्रेजेंटेटिव ने असिस्ट किया है अकाउंट खोलने के लिए तो आपको थर्ड ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। तो मुझे किसी भी बैंक रिप्रेजेंटेटिव ने असिस्ट नहीं करा है तो मुझे सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, और मैं टैक्स भी नहीं पे करता हूं तो मुझे ये भी सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। Then इसके बाद मुझे यहाँ पर सिंपली सबमिट पर क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ। अब इसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर वीडियो केवाईसी कंसेंट दिया गया है कि आपको अपनी वीडियो केवाईसी कैसे कंप्लीट करनी है। यहाँ पर आपके पास एक प्रॉपर मोबाइल होना चाहिए और नेटवर्क उसमें सही होना चाहिए और आपके पास आपका ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए और इसके बाद आपके पास एक वाइट पेपर होना चाहिए जिस पर आपको साइन कर कर दिखाना पड़ेगा एचडीएफसी के कस्टमर केयर को। जब आप बात करेंगे वीडियो केवाईसी पर आपको साइन कर कर भी दिखाना पड़ेगा। तो इसलिए आपको अपना पैन कार्ड भी रखना है और आपको एक पेपर भी रखना है वाइट और उस पर साइन कर कर दिखाना है। इसके बाद आपकी केवाईसी हो जाएगी। Then इसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद आपको एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। Then इसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको आपका अकाउंट नंबर मिल जाएगा एंड कस्टमर आईडी मिल जाएगी एंड आपके बैंक का आईएफएससी कोड भी मिल जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पर सेव अकाउंट पर क्लिक कर देना है तो आपके बैंक की सभी डिटेल सेव हो जाएगी। जैसे ही आप सेव अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो, तो आपके फ़ोन में एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगी। उस पीडीएफ फाइल में आपकी सभी अकाउंट डिटेल होगी, जैसे कि customer ID and IFSC code और अकाउंट नंबर। Then इसके बाद अब आपको लास्ट में एक स्टेप कंप्लीट करना है कि आपको अपनी वीडियो केवाईसी कंप्लीट करनी पड़ेगी। इसके लिए आपके मोबाइल नंबर पर एक लिंक भेज दिया जाएगा, वहां से आप अपनी वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। और वीडियो केवाईसी के लिए आपको सुबह 10 बजे से 6 बजे के बीच में ही कॉल करनी है। अधिक जानकारी के लिए आप कस्टमर केयर पर बात कर कर भी पूछ सकते हैं कि हम वीडियो केवाईसी कैसे करें, वो आपको बता देंगे। कस्टमर केयर का नंबर आपको गूगल पर मिल जाएगा, H D F C.
बैंक का। अब इसके बाद में जैसे ही आप अपनी वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर देते हैं तो आपका कुछ दिन बाद आपका अकाउंट एक्टिव हो जाएगा। अकाउंट एक्टिव होने के एक हफ्ते बाद आपके पास आपकी पासबुक, चेकबुक और आपका एक एटीएम कार्ड आ जाएगा। तो देखा दोस्तों आपने कितना आसान है, आप इस तरीके से HDFC bank में अपना अकाउंट घर बैठे खोल सकते हैं। आपको ब्रांच जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
तो देखा दोस्तों आपने इस तरीके से आप एचडीएफसी में अपना बैंक अकाउंट ओपन कर सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह की वीडियोस लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.